श्री गंगानगर के करणपुर में विधानसभा का चुनाव हो रहा है, जहां बीजेपी के प्रत्याशी हैं सुरेंद्रपाल टीटी। लेकिन चौंकाने वाली बात यह है कि उनको मंत्री बना दिया गया bhajanlal कैबिनेट के अंदर, और इसी पर कांग्रेस पार्टी ने आपत्ति जताई है। हमारे साथ में है पूर्व मंत्री pratap singh khachariyawas जी। खाचरियावास साहब, ये जो आपत्ति जताई है कांग्रेस ने, इसके पीछे तर्क क्या है?
चलते चुनाव में कभी मंत्री नहीं बनाए जाते, आचार संहिता पहले लग चुकी है। ये जो उदाहरण देते हैं कई बार बीजेपी के नेता, वो मेरे समझ नहीं आ रहा फरेब की और धोखे की राजनीति क्यों करते हैं। आज तक हुआ ऐसा जब चलते चुनाव में किसी को मंत्री बनाया गया? आचार संहिता पहले लग चुकी है। जब आचार संहिता लग गई, चुनाव कैंपेन चल रहा है, चुनाव का प्रोसीजर चालू हो चुका है, उस प्रोसीजर के चलने में आप जितने भी रूल्स रेगुलेशन आप पढ़ लेना चुनाव आयोग के, उसमें आप चुनाव नहीं लड़ सकते। हाँ, ये कहना आपका कि सरकार बनी हुई थी, मैं मिनिस्टर हूं, मिनिस्टर था मान लो, और मिनिस्टर रहते हुए चुनाव आए, मुख्यमंत्री मिनिस्टर सब रहते हुए उनकी आचार संहिता में उनकी पावर सीज हो जाती है, गाड़ी घोड़े सरकार की कोई पावर यूज नहीं होती, नाम के मंत्री होते हैं वो, और वो चुनाव लड़ता चलता रहता है, वो पहले बने हुए होते हैं। आचार संहिता लगने के बाद कभी भी कोई मंत्री शपथ नहीं लेता। अब बीजेपी के साथ तो देखिए साहब, समरथ को नहीं दोष गुसाई। बीजेपी तो जिस रास्ते पर चल रही है वो एजेंडा उनका खुद का है, ना देश का है ना जनता का है, ना गरीब का है, ना भूख का है, ना रोजगार का है। बीजेपी ने तो तय कर लिया। अब आप इस बात को अच्छी तरह से जानते हैं कि राजस्थान में इनकी सरकार बन गई। इन्होंने ये कहा था कि साढ़े चार सौ रुपए में हम सिलेंडर देंगे, गैस सिलेंडर राजस्थान की हर महिला को। गैस एजेंसियों पर जाकर महिलाओं की, सैकड़ों महिलाओं की लाइन लग गई। बाद में जाकर कहते नहीं नहीं सबको नहीं मिलेगा, तो ये बीपीएल और उज्ज्वला को मिलेगा। तो बीपीएल और उज्ज्वला को तो हम दे रहे थे पांच सौ रुपए में, तुम पचास रुपए कम में उसको दे रहे हो, तो तुमने होर्डिंग क्यों लगाए?
राठौड़ साहब ने कहा ये नियुक्ति नहीं है, इसको नियुक्ति नहीं कहा जा सकता। आचार संहिता में ये है कि किसी कोई नई नियुक्ति नहीं की जा सकती, लेकिन मंत्री पद देना नियुक्ति नहीं है।
अब देखिए राठौड़ साहब तो बड़े लीडर हैं, कुछ भी कह सकते हैं, अभी उनकी सरकार भी आ गई है, लेकिन ये जो काम किया गया है मुख्यमंत्री के द्वारा किया गया है, तो मुख्यमंत्री को सामने आना चाहिए, आकर बोलना चाहिए। मेरे समझ में नहीं आ रही राठौड़ साहब का तो मुझे भी बहुत दुख है, मैं तो चाहता था कि वो मुख्यमंत्री बने, लेकिन वहां तो पुष्कर सिंह धामी को बना दिया उत्तराखंड में, यहाँ राठौड़ साहब को बना देते ना, कौन मना कर रहा है, हम तो खुश होते कि जिस आदमी ने मेहनत की वो बन जाता, हमने तो मना ही नहीं किया।
क्या टीटी को मंत्री बनाए जाने से आपको लगता है वोटों का नुकसान कांग्रेस पार्टी को होगा? राजेंद्र राठौड़ कह रहे हैं उनको हार नजर आ रही है, इसलिए आरोप लगा रहे हैं।
अब हार किसकी होगी ये तो समय बताएगा, इसमें कोई दोहराई नहीं। अभी दुकान बीजेपी की चल रही है, लेकिन करणपुर में दुकान बीजेपी की नहीं चल रही, इसीलिए टीटी को मंत्री बनाया गया है, क्योंकि करणपुर में हवा कांग्रेस की है और कांग्रेस के कैंडिडेट के पक्ष में बड़ा सिंपैथी का माहौल है। लोगों को लग रहा है पांच दिन बाद ये चुनाव के कांग्रेस हार गई तो लग रहा है यार ये तो बिल्कुल हिंदू मुसलमान के नाम पर झूठ बोल के बीजेपी ने वोट ले लिया। और अब बीजेपी ने जो वादे किए दस से बारह से पंद्रह रुपए तक पेट्रोल डीजल के दाम कम करने वाली थी, आज तक तो किए नहीं, लोग इंतजार ही कर रहे हैं। ये
मंत्रिमंडल गठन में देरी हुई और अब चर्चा विभागों के बंटवारे की है, कब तक ये बंटवारा हो जाए?
वो चाहे जिसको विभाग दे, इनकी इच्छा मंत्री बन गए, उन सबको बधाई। विभाग अच्छे से अच्छा किसी को दे नहीं दे, लेकिन इनको उप मुख्यमंत्रियों को तो दे देते विभाग कम से कम। और कोई बात नहीं, आपको सरकार चलानी है, क्योंकि देखिए बीजेपी का एजेंडा काम नहीं है। बीजेपी ने पहले नाटक किया सारा का सारा, सनातन धर्म को बचाओ, हिंदुओं सावधान हो जाओ, मुसलमान बन जाओगे, छज्जे के ऊपर बैठा दिया, डरा दिया, मेजोरिटी ऑफ वोट्स ले लिया। तो अब बीजेपी को यह बताना चाहिए कि वो सनातन धर्म को मानने वालों को एक लाख रुपए महीने के कब से चालू कर रही है देने का।
आप मानते हैं ये हिंदुत्व का एक बड़ा मुद्दा था जिसको समझने में कहीं ना कहीं कांग्रेस से गलती हुई और इस हिंदुत्व के मुद्दे के कारण जो बीजेपी की सरकार है वो आ गई है और फिर अब अयोध्या राम मंदिर से लेकर बीजेपी इसको बड़े स्तर पर जनता के बीच ले जाने में है।
नहीं तो अयोध्या में जो भगवान राम है वो बीजेपी थोड़ा ना लाई है। अयोध्या बीजेपी ने बसाया है क्या? अयोध्या तो पहले से है। त्रेता में भगवान राम आ गए थे, बीजेपी का क्या लेना देना है? सुप्रीम कोर्ट ने मंदिर का फैसला दिया, सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा, बीजेपी ये क्यों नहीं बोलती कि सुप्रीम कोर्ट ने ये भी कहा मस्जिद भी बन रहा है वहां पर अयोध्या में, नहीं बन रही क्या मस्जिद? बीजेपी ने रोक दी क्या मस्जिद? झूठ क्यों बोलती बीजेपी? बताती क्यों नहीं लोगों को कि वहां मस्जिद भी बन रही है? सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया यहाँ राम का मंदिर बनेगा और यहाँ मस्जिद बनेगी, गिरजाघर गुरुद्वारा सब बन रहे हैं वहां पर। तो बीजेपी तो नाटक कर रही थी, झूठ राजस्थान में कह रही थी यहाँ मजार बनेगी या मस्जिद बनेगी, हम तो बना ही नहीं सकते, और वोट ले लिए झूठा डरा के। और वोटर की भी गलती है, वोटर को सच को स्वीकार करना चाहिए, काम रोटी और रोजगार के नाम पर, सच्चाई के आधार पर, काम के आधार पर वोट देना चाहिए। अब राम के मुद्दे पर बीजेपी ने जो किया है तो बीजेपी का तो डिसीजन ही नहीं है, डिसीजन तो सुप्रीम कोर्ट का है। और राम मंदिर के ताले राजीव गांधी जी ने खुलवाए थे, पूजा चालू करवाई वहां पे। बीजेपी का क्या रोल है इसमें ये बताएं। बीजेपी का एक रोल है, चंदा इकट्ठा किया और बीजेपी ने सारे मामले पर कब्जा कर लिया कि मंदिर हम बनाएंगे। आपने चंदा इकट्ठा किया तो आप ही बनाओगे, और आप नहीं बनाते तो देश बना देता, कोई भी बना देता मंदिर। मंदिर तो जनता के पैसे से ही तो बन रहा है, लेकिन मंदिर सुप्रीम कोर्ट के आदेश से बन रहा है, बीजेपी या लोकसभा के आदेश से नहीं बन रहा। बीजेपी की सरकार का कोई आदेश नहीं है, सुप्रीम कोर्ट का आदेश है मंदिर और मस्जिद बनाने का। इसलिए बीजेपी इस इश्यू को अपने कब्जे में ले लिया। लेकिन भगवान राम भी आज होते तो कहते पहले रोटी की व्यवस्था करो, रोजगार करो, काम की बात ही नहीं कर रहे। कहां है पंद्रह लाख और अच्छे दिन? क्या हुआ पुराने वादों का? काला धन लेकर आएंगे पंद्रह लाख आपके घर पे अपने आप पहुंच जाएंगे, अच्छे दिन आ जाएंगे, पेट्रोल डीजल पैंतीस रुपए लीटर बेचेंगे।
कांग्रेस सरकार योजनाएं तो काफी सारी लेके आई, लेकिन लोग ये कह रहे हैं अंतिम समय पर चुनाव से ठीक पहले योजना लेके आई। यदि पहले से योजना लेके आती तो शायद कुछ और स्थितियां जो हैं वो हो सकती थी। आप मानते हैं कहीं ना कहीं चूक हुई चुनाव से ठीक पहले योजना लेकर के आना? बीजेपी ने कहा रेवड़िया के रूप में बांट रहे हैं।
कोई चूक नहीं हुई, जनता ने हमें पराजित कर लिया, जनता ने हार का आशीर्वाद दिया, हार का ले लिया। अब जनता को बीजेपी का राज पसंद आया तो उन्होंने बीजेपी को जिता दिया, तो हम तो उनको धन्यवाद देके जो उनका मैंडेट है उनको स्वीकार कर लिया। हमारे हाथ में क्या, आप ही बताओ। हम मेहनत कर सकते हैं, काम कर सकते हैं, अपनी बात कह सकते हैं।
जब हम खुद कह रहे हैं कि हम सब राम के बच्चे हैं तो उसमें क्या बाकी क्या रह गया? आप मुझे बताओ, जयपुर में एक दंगा नहीं हुआ कांग्रेस के राज में। अब बीजेपी उस वक्त तो सारी सब जगह हनुमान चालीसा के पाठ हो रहे थे, हंगामा हो रहा था, और माहौल बनाया हुआ था सारा का सारा, अब वो सब बंद हो गया। बड़ी बड़ी बातें गई थी, उन सब नेताओं की बातें रिकॉर्डिंग पड़ी है। अब चुनाव लेट है, पांच साल बाद होंगे विधानसभा के चुनाव, बीच में पार्लियामेंट आ रही है, तो पार्लियामेंट जीतने के लिए तो बीजेपी, राम मंदिर का काम पूरा नहीं हुआ उससे पहले पूरा माहौल बनाया जा रहा है कि कैसे भी ये माहौल बनाकर वो लोकसभा का चुनाव जीत लिया जाए। चुनाव ये जीत सकते हैं, लेकिन
आपके कांग्रेस के दोनों वरिष्ठ नेताओं को, अशोक गहलोत जी को, सचिन पायलट जी को, एक को अलायंस में, एक को छत्तीसगढ़ में जिम्मेदारी दी गई है। राजस्थान में कौन कमान संभालेगा अब लोकसभा चुनाव आ रहे हैं?
देखिए, बीजेपी का एक बात सुन लेना आप, बीजेपी ने राजस्थान का चुनाव जीत लिया, लेकिन राहुल गांधी की यात्रा शुरू हो रही है, तो बीजेपी चुनाव जीत सकते हैं, बीजेपी ऐसा सोच रही है, इतना आसान नहीं है। देश बहुत बड़ा है, जयपुर से भारत अलग दिखता है, हैदराबाद से अलग दिखता है, चेन्नई से अलग दिखता है, विशाखापट्टनम से अलग दिखता है। तो ये हमारा देश बड़ा स्पेशल है, अलग अलग राज्य में अलग अलग पावर सेंटर है, इतना आसान नहीं बीजेपी का सरकार बनाना। तो राजस्थान में बीजेपी ने चुनाव जीता है और हम चुनाव हारे हैं और हमको सड़क पर जगह दी है जनता ने, तो हमें सड़क स्वीकार है, वो कोई दिक्कत नहीं है।
पार्टी कार्यकर्ताओं का मनोबल कैसे उठाएंगे?
पार्टी कार्यकर्ताओं का मनोबल तो वक्त अपने आप उठा देता है, क्योंकि बीजेपी का तो एजेंडा फिक्स है। हिंदू को मुसलमान से डराओ, आप तो ऐसा हो जाएगा और मुसलमान घर में कोई ऐसा, अब अब तो बीजेपी का राज आ गया, मुसलमानों को बाहर निकाल देगी कि जयपुर से, हिंदुस्तान से? डबल इंजन की सरकार आ गई, अब वो इंजन कब चलेगा भाई? ना तो जनता को रोटी मिल रही है, ना रोजगार मिल रहा है। डबल इंजन की सरकार क्या है? डबल इंजन मारोगे क्या लोगों को कुचल कर?
एक अशोक गहलोत, सचिन पायलट की जो पांच साल तक खींचतान चली, आप मानते हैं इसका भी एक बड़ा नुकसान देखने को मिला चुनाव?
कोई नुकसान नहीं, जनता ने वोट नहीं दिया बस।
ये थे हमारे साथ में पूर्व मंत्री pratap singh khachariyawas. उन्होंने कहा जनता ने वोट नहीं दिया। राजस्थान में परिपाटी भी रही है, एक बार कांग्रेस एक बार बीजेपी की सरकार आती है, लेकिन कहीं ना कहीं बीजेपी ने इस मुद्दे को भुनाने की पूरी कोशिश जनता के अंदर की, उसमें काफी हद तक बीजेपी कामयाब भी रही कि तुष्टिकरण के जो आरोप कांग्रेस पर लगाए या फिर ये कहा कि हम हिंदुत्व का चेहरा हैं और पीएम नरेंद्र मोदी की योजनाओं को लेकर के बीजेपी आगे बढ़ी, जिसका चुनाव में उन्हें फायदा मिला। लेकिन अब लोकसभा चुनाव है, उसकी तैयारी में कांग्रेस पार्टी जल्द जुड़ने वाली है और साथ ही राहुल गांधी की यात्रा फिर से शुरू होने वाली है। कैमरामैन पुष्पेंद्र के साथ नीरज शर्मा, NDTV Rajasthan, जयपुर।